हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर मैं आप लोगों के बीच में आया हूँ tgt के कुछ क्वेश्चंस लेकर के जो एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वोकैब। ठीक है, चलिए तो ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं, बस एक छोटी सी सिंपल सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं और आपको अच्छा लग रहा है, कुछ नया मिल रहा है, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला word, that is lucrative, L U C R A T I V E, lucrative. तो ल्यूक्रेटिव का मतलब होता है डियर लाभप्रद। ठीक है, लाभप्रद, ल्यूक्रेटिव। इसके ऑप्शंस हैं, option A risky, option B profitable, option C honourable and option D undignified. ठीक है, तो समझिए लाभप्रद है, रिस्की ऑप्शन है, option B profitable, option C honourable and option D undignified. तो यहाँ पे क्लियर है डियर, प्रॉफिटेबल यहाँ पे दिख रहा है, लाभप्रद है, तो that will be good. Next है एक्सेसरबेट, एक्सेसरबेट तेज करना। ठीक है, एक्सेसरबेट तेज करना। तो ऑप्शन है इसका to make something more severe, to cause artificial shortage, to assume false importance या फिर टू फ्लैटर। तो देखिए इसमें बड़ी सीधी सी बात है, तेज करना, एक्सेसरबेट। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन जो है option A, to make something more severe will be the correct option for this word. Next है हिएटस, हिएटस मतलब अंतराल। ठीक है, hiatus, H I A T U S, hiatus. तो यहाँ पर आप देखिए <clears throat> अंतराल, option A uphill task, option B distance place, ठीक है, ऑप्शन सी फेडिंग मेमोरी या फिर ऑप्शन डी गैप। तो अंतराल आप समझ रहे हैं गैप है, आप डिस्टेंस प्लेस के बीच में मत आइएगा क्योंकि डिस्टेंस मतलब तो दूरी हो जाएगी, और यहाँ पे गैप की बात हो रही है, अंतराल की बात हो रही है, दो चीज़ों के बीच में जो गैप है, तो गैप इसके लिए सही ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है इम्बेसाइल, इम्बेसाइल मतलब मूर्ख, इम्बेसाइल मतलब मूर्ख। तो इसके ऑप्शन है, option A astute, option B cunning, option C stupid और ऑप्शन डी ल्यूडिक्रियस। ठीक है, option A astute, option B cunning, option C stupid और ऑप्शन डी ल्यूडिक्रियस। तो इम्बेसाइल मतलब मूर्ख है, तो यहाँ पे स्टूपिड आपको समझ में आ जाना चाहिए, स्टूपिड इसका सही ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है gaiety, G A I E T Y, gaiety प्रसन्नता। ठीक है, आइए ऑप्शन देखिए। Option A dexterity option B wonder option C colourfulness और ऑप्शन डी जॉलिटी। तो जॉली मैंने आपको बताया था, पिछले वीडियो में भी बताया था, जॉली मतलब एक ऐसा नेचर जो थोड़ा सा खुश हो, मजाकिया हो, तो जॉलिटी यहाँ पे प्रसन्नता है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है परप्लेक्स। परप्लेक्स मतलब है ना, एक उलझन दिमाग में चलती रहती है, that is उलझन, ठीक है, परप्लेक्स। तो यहाँ पे option A distract, option B intrigue, option C perspective या ऑप्शन डी बैफल। तो जहाँ पे आदमी बेबस हो जाता है ना, कुछ समझ में नहीं आता क्या करना है, तो वो baffle, that is perplex, confuse, ठीक है, उलझन में रहता है, परेशानी में रहता है, बैफल, बेबस हो जाता है एकदम। तो baffle will be the correct option for this word. Next, closest in meaning चल रही है, like you can say synonym, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट है आपका हॉस्पिटेबल। नेक्स्ट वर्ड है हॉस्पिटेबल। हॉस्पिटेबल मतलब आवभगत करना, स्वागत करना, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन देख लीजिए, convivial option A, liberal option B, congenial option C और ऑप्शन डी है वेलकमिंग। तो welcome आप समझते हैं स्वागत करना, तो वेलकमिंग यहाँ पे सही ऑप्शन होगा, ठीक है। <clears throat> Next है काउंटरफेट। काउंटरफेट नकली, ठीक है। तो यहाँ पे अब नकली तो आप ऐसा ऑप्शन है कि आप तुरंत बता देंगे कि यही ऑप्शन है। देखिए ऑप्शन है इमिटेटेड, ऑप्शन बी, हाँ अब यहाँ पे फंसेंगे भी आप थोड़ा सा। देखिए ऑप्शन ए इमिटेटेड है, ऑप्शन बी डुप्लीकेट। जब कोई थोड़ा सा हिंट मिलता है ना आदमी वहीं पे चला जाता है, बाकी के दो ऑप्शन देखता नहीं है। Option C false, option C false and option D foreign. अब बताइए, तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो फॉल्स है ये इसका सही आंसर होगा। और आप कंफ्यूज होंगे थोड़ा सा कि डुप्लीकेट या फॉल्स, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे फॉल्स होगा। बिविचिंग, बिविचिंग मोहित करने वाला, आपको अट्रैक्ट करने वाला। Option A enchanting, option B magical, option C affected, option D ensnaring. तो देखिए एर्समैरिंग को अगर छोड़ दीजिए थोड़ा सा, तो अफेक्टेड, मैजिकल, इंचेंटिंग ये तीनों ही फेमस वर्ड है और तीनों का मतलब कहीं ना कहीं मोहित करने से है, समझिए। तो इसीलिए सिनोनिम नहीं, क्लोजेस्ट इन मीनिंग, सबसे ज्यादा क्लोजेस्ट कौन सा है? अफेक्टेड, प्रभावित होते हैं तो प्रभावित होंगे, जाहिर सी बात है कोई आपको अट्रैक्ट करेगा उससे भी प्रभावित होंगे। उसके बाद मैजिकल, मैजिकल जादू ही है, जादू जहाँ होगा वहाँ तो अट्रैक्ट होगा ही आदमी। और नेक्स्ट है आपका इंचेंटिंग। इंचेंटिंग का मतलब ही होता है किसी को अट्रैक्ट करना, अपनी ओर आकर्षित, लाइक एक बात कही जाती है कि सम्मोहित करना, ठीक है ना, हिप्नोटाइज। तो उस तरीके से इंचेंटिंग, बिविचिंग, तो इंचेंटिंग ही इसका सही ऑप्शन होगा, क्लोजेस्ट इन मीनिंग, ठीक है। नेक्स्ट देखिए डेज्ड। डेज्ड मतलब होता है आश्चर्यचकित। इसका आंसर आप बहुत जल्दी बताएंगे। Option A shock, option B dreamy, option C happy और ऑप्शन डी टायर्ड। तो शॉक्ड इसमें दिख रहा है, यह इसका सही ऑप्शन होगा, ऑप्शन ए।
रेपेसिटी का मतलब होता है लालच। ग्रीड पढ़ा था हमने। तो रेपेसिटी भी एक नया वर्ड है जिसकी, जिसका मतलब आपको समझ में आएगा कि लालच होता है। ऑप्शन है anger, option B cruelty, option C pride और ऑप्शन डी ग्रीड। तो ग्रीड मैंने अभी अभी बताया था, ग्रीड हमने पढ़ा भी था, तो ऑप्शन डी ग्रीड इसका सही आंसर होगा। स्टबन मतलब होता है डियर जिद्दी। स्टबन मतलब जिद्दी। ऑप्शन देख लीजिए, option A observant, option B obnoxious, option C obstinate और ऑप्शन डी कॉर्पुलेंट। तो इसमें ऑब्स्टिनेट एक ऐसा वर्ड है ना डियर, ऑप्शन सी जो ऑब्स्टिनेट है जिसका मतलब भी जिद्दी ही होता है और ये इसका सही आंसर है। डेलेक्टेशन, डेलेक्टेशन का मतलब होता है आनंद। Option A enjoyment, option B envy, option C inspiration, option D astuteness. तो इन तीनों को, बाकी के जो तीनों हैं एंजॉयमेंट को छोड़ के और कोई भी मैच नहीं करता, तो एंजॉयमेंट इसका सही ऑप्शन है। नेक्स्ट वर्ड है आपका फैक्टिशियस, जिसका मतलब होता है दिखावा। Option A humorous, option B truthful, option C artificial और ऑप्शन डी कॉजिंग फैटिक। तो आप बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं कि आर्टिफिशियल मतलब बनावट होता है, तो आर्टिफिशियल इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है डिसडेन, मतलब गंदा, गंदा। तो option A disown, option B condemn, option C hate, option D criticise. तो हेट इसका सही ऑप्शन है। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेनेटिक, मतलब प्रचंड। फ्रेनेटिक मतलब प्रचंड। अच्छा ये रिपीट हो रहा है, चलिए देख लीजिए। Option A strenuous, option B hurried, option C excited और ऑप्शन डी हैक्टिक। तो हैक्टिक सही ऑप्शन होगा। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही डियर। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, वर्ड्स अच्छे लगे हो, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।